साथ च्रीयकाल, साहितक साथ चैनल ते आप जिला स्वागत मैं हां हर्मीत का और आज दी क्लास वेच असी अलंकार पाग दो लैके हाजर हुए हैं इस तो पहला अलंकार पाग एक दे विच असी अलंकार शबत दे अर्थ परिभाशा अते रूपक उपमा अलंकार दोहां दे बारे विस्तार दे विच चर्चा किती सी ते आज दी वीडियो दे विच बाकी अलंकारां दे बारे चर्चा किती जावेगी सो चैनल ते नमे जुड़े विजार थी चैनल नू सब्सक्राइब करन दे नाल नाल अलंकार पाग एक वीडियो वी जुरूर सुन लेन वेख लेन ता जो उना नू अलंकार बारे पुरी सपश्पता हासल हो सके आओ जोड़े हां अज दी कलास दे नाल सबतो पहला आशी ले रहे हां अतकत्नी अलंकार अतकत्नी जो की दो शब्दा दे सुमेल तो बनिया है अत जमा कत्नी जिसनों उर्दू फार्सी देविच्च मुबालिगा किहा जान्दा है और अतकत्नी अलंकार दी जेकर असी परिभाशा देनी हुए वो यह बन दी है कि जदो कभी अपनी गलनों समझाओं दे लई अतकत्नी दी वर्तों करदा है पाव अपने नायक या किसे चीज या किसे कटना दी जो है ब्यान बाजी करण दे लई जुरूरत तो जादा बधाचडा के गलकैन दी कोशिश करदा है ता उतकत्नी अलंकार हुंदा है जिमें दास मही आदा क्यों दिता बक्की देटे डपा मेरी बक्की तो डर्न फरिष्टे मैं थों डरे खुदा एस हवाले दे विच सपष्ट हो रहा है कि जदो मिर्जा साहिबा नो अपनी बक्की दी सिफ्ट कर दे हो या दासर रहा है क्योंकि साहिबा जो है जदो बक्की नो वेह की मन दे विच चिंता जाहिर कर दी है कि ये कमजोर जही बक्की जो है ओसा नो अपनी मंजल तक पहुँचाएगी जा नहीं ता ओस विले मिर्जा साहिबा नो कहा रहा है कि दास मईया दा क्यों दिता बक्की देटे डपार तोकि ए बक्की जड़ी है ए कोई एमे निकी मोटी बक्की नहीं है दसा मईया दा क्यों इस बक्की नो चार्या होया है वो अपनी सिफ्ट भी कर रहे हैं बाहु बल्ला इनना गुमाण है कि मेरी बहादरी तो था खुदा भी डर्दा है सो तैनू किसे तरह दी चिंता करंदी लोड नहीं है इथे की है कभी ने पीलू कभी जो है उसने अपने मिर्जे देविच मिर्जे दी बहादरी दा वर्नन कर द्यां होया अतकतनी अलंकार दी बर्तों कीती है इस तो बाद आजानदा है द्रिश्टांत अलंकार द्रिश्टांत जिस्तों पाव है मिसाल हवाला जा उधारन जदों कभी जो है किसे गल नू सपष्ट करन दे लई उधारन दे के सुरोते नू या पाठक नू समझाओना कोई पहला तो बढ़ी होई मिसाल या हवाला या उधारं दे राही अपनी सुरूते नो अपनी गल का थजड़िये सपष्ट करना चौनदा है ता उथे द्रिष्टांत अलंकार वरतिया जानदा है जिसनो उर्दू-फार्सी दिविच तलमी किहा जानदा है हवाला असी ले रहे हैं मिसाल वजों सपष्ट करन दे ले कि पाणी अंदर जिस तरह मच्छी है तिलक दी फड़ियां ही फड़ियां जावे निकल दी जिन्दगी सो कवी ने एस सपष्ट करन दा यतन किता है कि एस समाज दे विच या जिस तरह पाणी दे विच मच्छी जड़ियां हो शेती कि तेयां हाथ विच नहीं आऊंदी जिस तरह मच्छी जिन्दगी दोहा नू सपष्ट करन दे लई कवी ने जिन्दगी नू सपष्ट करन दे लई ए हवाला लेहा है कि पाणी अंदर जेस तरह पाव एथे जेस तरह जिस तरह जिड़ा है जिमें जेस तरह ये शबद जित्थे आजवे ओथे द्रिश्टांत अलंकार होंदा है कवी ने पाणी अंदर जेस तरह मच्छी तिलक रही है ठीक एसे तरह मनूख दे हथा ने विच्छों जिन्दगी नू किरदे होया दर्शाया है जो इत्थे द्रिश्टांत अलंकार है जां आ आ के याद तेरी जंगल गमादे चीरे जुगनू है चीर जानदा जियों रात दा हनेरा जिमें पहले शेर दे वेचे जिस तरह शवद्धी वर्तों होई है इत्थे जिमें या जियों हवाले वज़ों वर्तिया गया है कि प्रेदमा दी याद जो है प्रेमी दे हिर्दे दे जंगल नू इस तरह चीर रही है जिमें जुगनू राद दे हनेरे नू चीर जानदा है सो इते दिरिश्टांत अलंकार है इस तो बाद आजानदा है अनुप्रास अलंकार अनुप्रास अलंकार अनुप्रास अलंकार अनुप्रास अलंकार अनुप्रास अलंकार अनुप्रास अलंकार धी खूपी ये है कि इस्ते विच्छ व्यंजन अखर जां पदां दे तोल धी समानता हुंदी है पाव कवी अपनी रचना नो प्रभावशाली बनाऊंदे लई खूपसूर्थ बनाऊंदे लई या उसते प्रभावनो तिख्यां करन दे लई व्यंजना अखरा या पदा दी जो है ओ दोहरा पैदा करदा है तो थे अनुप्रास अलंकार पैदा हो जानदा है जिमें चलो रंगा सुगंधा विच नहाये हवा विच बार बार आवे ना आवे इथे बार बार शबद जो है ये दुबारा वरत्या गया है दोहरा होया है बार बार शबद दा इथे अनुपरास अलंकार है अगला शेर है कड किसे अमरीक तक्या निभ दियां चुस्तियां चलाकियां हुशेारियां सो इथे कवी ने चुस्तियां चलाकियां अते हुशेारियां इना शबद दे विच एक संगीतक लै पैदा कर दिती है इते अनुप्राश अलंकार है, जहां फिर दर्सन, पर्सन, सर्सन, हर्सन, इते भी हर शबद जो है इदे आखρι जडे पर जड़े विएंजन ने दोहराये जा रहे हैं, तां इते भी अनुप्राश अलंकार जही पेशकारी हो रही है, इस तो बाद आजान्दा है विरोधी अलंकार विरोधी अलंकार जिमें के इस दे नाम तो ही सभष्ट है जिमें विरोधी शब्द हुन्दे हन दिन रात सोख दोख सो एसे तरह जदों किसे चीज दा या किसे गुण दा कम दा प्रभाव जड़ा है वो उल्टा दस्या जावेता उत्ते विरोधी अलंकार हुन्दा है जिमें पाखदे कोड़े वांग गुलजार लूहे डाड़ी मिठी ताचीर जुदाई दिये जिदाई जड़िये कदे वी मिठी नहीं हो सकती जिदी तासीर हमेशा जो है दुखदाई हुन्दी है कोड़ी हुन्दी है मिठी नहीं हो सकती जो इथे की है विरोधी अलंकार जा तेरेया नैनाच सरगी मेरिया अखांच शाम नेर ते चाननदा होवे किस तरह एक था मुगाम सो इथे एक पासे नैनाज देविच सरगी है प्रेमी जाँ प्रेमीका दोहा देविचों एक दिया अखां देविचों सरगी पाव आस दी किरन है दूश्रियां दियां अख्छां देविच शाम पाव निराशा है तो इथे कवीने तेरियां नैना च सरगी मेरियां अख्छां च शाम देर ते चानन दा होवे किस तरह मुकाम इथे विरोधी अलंकार दी बर्तों कीती है इस तो बाद आजान्दा है विरोधी अलंकार विक्रोधी अलंकार विक्रोधी तो पाव है टेड़ा कथन पाव विक्रोधी दी वर्तों जित्थे कीती जान्दी है उथे कथन दा अर्थ जिड़ा है वो टेड़ा हो जान्दा है पाव जो गल कही गई है उस तो उल्ट उस दा अर्थ निकलदा होगे ये क्योंकि अर्थ अलंकार है पाव असी पहली वीडियो देविच जो अलंकारां दा वर्गी कर्ण कीता है उते अलंकार तेन परकारदे दसेहन शब्द अलंकार अर्थ अलंकार अते शब्दार्थ अलंकार ते इना तिना दे वि है अचार्या कुंतक नू मन्या गया है मिसाल वजों जो एक बहुत ही परसिद उक्ती सहाइक पुस्त का देवित्वी विद्यार्थियां ली मवजूद है उससे दा हवाला लाके ऐसी गाल कर रहे हैं केंदेने की एक वरी शिरी कृशन जंगल देविच गववां चरा रहे हैं और एकदम अचानक बारिश आजन्दी है बारिश मी हनेरी चखड आउंदेनाल जो है ओ राध का दा कार नेड़े हून सदका पाज की उथे चले जान्दे हन ते अगो राध का उनानू दूरों पज्यां होयां आउंदे आनू वेह के ओ मखोल करन्दे नियत देवे ता क्रिशन जी जदो जाके दरवाजा खड काउंदे होई केंदे हन कि सकी खोल रही किवाड तुझे कहूं बार बार हरी नाम है हमार कि तू दरवाजा खोल किवाड तो पाव है दरवाजा तेनू बार बार अवाजा दे रहे हां हरी नाम हरी पाव मैं क्रिशन पाव जो हरी तो पाव बांदर लैके लगों उत्तर दें दिया कि बसो कंद्रा पहाड में पाव बांदर है तर्थ कोई काम नहीं पहाडा दिया गुफामा देविच कंद्रामा देविच जाके वस तो इत्थे जो है गल कही कोज़ होर गई है पर उस्दा राधिका ने अर्थ तो इस तो बाद आजन्दा है प्रोढोक्ती अलंकार प्रोढोक्ती अलंकार जो है ये भी एक अर्थ अलंकार ही है पाव इस देविच्वी शब्दा दिथा में अर्था देविच खूपसूर्ती पैदा हुंदी है और प्रोढोक्ती अलंकार देविच अकारण नों कारण म लेंदा है ये अकारण मुं कारण मनना ही इस प्रढोकती अलंकार दी मुख पशाण है कुधारण वजों असे कैसागदे हां कि काली कोयल तो कित गुण काली आपने प्रीतम के हो बिरहों जाली सो कोयल दा काला रंग जो है वो क्योंकि कुदरत दे विच रंगा दी वन सवनता है कोयल दा रंग कुदरती काला है पर कभी ने अपनी कलपना दे अनुसार कलपना दे द्वारा कभी दा रंग काला क्यों मान लिया है कि आपने प्रीतम के हो बिरहों जाली क्योंकि अपने पिरतम दे विशोडे दे विच पोज दिया हुया उस दा रंग जो है वो काला हो गया है जल गया है विशोडे दे दर्द नो ना सहार दिया हुया वो पोज के काले रंग दी हो गई है सो इथे कभी ने कल्टना कर रही है कि कोयल दा काड़ा रंग कुदरती नहीं बल्कि आपने पिरेतम दे विशोड़े दे विच होया है सो इथे प्रोढोक्ती ये लंकार है दूजा हवाला है कि आही साधियां गईयां उपर अंबर काड़ा होया उड चंग आडा बाल दे दैव चो अंबरी तारा होया पाव अंबर दे काला हून दा कारण जो है वते वाता वरन दे यानिकी मौंशून आवन दे नाल जोनो कालियां कटावा चाड़के आवन दियां थे अंबर काले रंग दा नजर आँदा है पर कवी ने अपनी कल्पना दवारा दस्या है कि आही साधियां उपर गईयां क्योंकि प्रेतम दे विशोडे दे विच प्रयमिका दे हिर्देजियां जडियां आहां हन वो उड़ के उद्धे चले गए हैं जिस सदका अंबर काचदारं काला हो गया है इस तो बाद आजानदा है लेश अलंकार जो अजहा अलंकार है जिस दे विच भी गुण विच दोश ते दोश दे विच गुण दी कल्पना कीती जानदी है कभी द्वारा उत्थे अलंकार लेश अलंकार पैदा होंदा है जिसनों उलेश अलंकार भी किहा जानदा है इस तरह स्पष्ट है उलास अलंकार है इस दा नाम उलास अलंकार इसनों किहा जान्दा है और इस दे विच जिमे की पहला दस दिता है कि स्पष्ट है कि गुण दे विच दोश अथे दोश दे विच गुण दी कल्पना कीती जान्दी है जिमे मूरख नू असवारी हाथी पंडित फिर नप्याद दे पाटे जोड़ें मूरुख ताई जड़ी है एक आउगण है मनुख ता मूरुख होना कोई खूबी नहीं है पर कवी ने अपनी कल्पना द्वारा मूरुख नू अस्वारी हाथी कोड़ें पाव मूरुख ताई नू इक गोण मालेया है पाव मू ग्यान जो है मनुख दी एक खूबी है गोण है पर कवी ने अपनी कल्पना द्वारा इस चीज नू एक आउगण मालेया है इसले यो क्या रहा है कि पंड़त फिर नप्याद दे पाटे जोड़ें पाव मूरुख ताई नू एक गोण मालेया है और पंड़िताई नू एक अउगण मालेया है जिस सदका रचना दे विच लेश अलंकार पैदा हो गया है इस तो बाद आजान दा है लकोक्ती अलंकार लकोक्ती जिमें की इस दे नाम तो ही सपष्ट है कि इस दा अर्थ है अखान जा कहावत पाव ओ गल्ला जिड़ियां पहला ही लोक मुहां ते सपष्ट करन दे लिए कभी हवाले वजों वर्त दा है पाव कभी अपनी गल्लों सपष्ट करन दे लिए जदों किसे लकोक्ती जा अखान कहावत जो लोक मुहां ते चड़ियां हुई यहां उन्ना दी वर्तों करदा है मिसाल वजों तां उत्थे लकोक्ती अलंकार पैदा हो जानदा है और पंजाबी साहेट दे विच वी लकोकिती लंकारदी कीती है ते ओपाई गुर्दास्तियां वारां दे विच हुई है कि छे साहे नहीं हैं, खाक करके वारशा दे शेन्दियां दे जिन्नेवी बंध हैं हर बंध दी आकरी सतर जड़ी है ओ अखान बनां है उदारन लई है रचनामादी पाई गुर्दास्तियां वारहन की गिदर दाखना अपड़ा आख है थू कोड़ी नचण नचणा जानई आख है पोई सोड़ी कवी ने जो है इथे कलपना देनार अपनी गल कवी ने जो है मिसाल देनाल खान देनाल अपनी गलनों सपष्ट करंदा यतन कीता है ताह geliyor दोज़े पासे वारिष्षा न आघ्धा जान दियांने पावे कटी है पोरियां वारिषा ने मुलोख दियां आघ्धा जडियां उननों चिर स्थाई दस्या है मुलोख दियां जडियां आघ्धा ने लकोकती अलंकार है कि विद्यार्थियां नो अलंकार बारे पूरी तरह सपष्ट हो गया होएगा कि अलंकार पाग 1 अते अलंकार पाग 2 दोहां दे विच 80 शलेबस दे विच शामिल 9 दे 9 अलंकारां बारे सपष्ट चर्चा कर देती गई है उमीद है कि विद्यार्थियां ले ये वीडियो जो है ये काफी लाहेवन साबित होएगी जो भी विद्यार्थी इस चैनल नों सुन रहे ने चैनल नों सब्सक्राइब करन दे नाल नाल बैल दा बटन वी दबालवो ता जो नम्या वीडियो तो अटे तक लगातार पोज़ दियां रहें और चैनल दी प्ले लिस्टे विच जाके आपनी क्लास दे नाल संबंदित बीए पाग दो दी अगर असी क्लास दे विच हाँ बीए पाग दूज़ा दे समेस्टर चोथा दी जो प्ले लिस्ट बनी होई है उस दे विच जो वीडियो एड कीतियां गई है हन वो सारियां वीडियो तुसी सुनके आपने इस लेबस बारे सारी जानकरी हासल कर सकते हो जो जोड़े रहना चैनल दे नाल एसे तरह ही चैनल नों शेयर सब्सक्राइब दे लाइक कर दे रहना ता जो हूर भी विडियार थी इस चैनल दा लहा लैसकन मिल दे हां अगली वीडियो दे विच तद तक इजाजत तनवाद